हेलो व्यूअर्स, zaika India ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे khichda, जिसे haleem या दलीम के नाम से भी जाना जाता है। इससे पहले हमने आपके साथ मटन खिचड़ा की रेसिपी शेयर की थी, जो आपने बहुत पसंद की, और आप ही की डिमांड पर आज हम chicken khichda की रेसिपी लेकर आए हैं। खिचड़े की बहुत ही आसान रेसिपी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे, वो भी ट्रिक्स और टिप्स के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। हमने सोक किए हुए गेहूं लिए हैं। देखिए, khichda बनाने में जो गेहूं इस्तेमाल होते हैं वो कुटे हुए गेहूं होते हैं और इनका छिलका उतरा हुआ होता है। तो हमने 500 ग्राम गेहूं को 2 से 3 बार पानी से अच्छी तरह धोने के बाद पूरी रात के लिए भिगो दिया था। अगर टाइम की शॉर्टेज है तो आप गेहूं को 4 से 5 घंटे के लिए भी भिगो सकते हैं। अब हम इनको बॉईल करेंगे। सोक किए हुए गेहूं को बॉईल करने के लिए हमने प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर लिया है। इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून सौंफ, साथ ही में ऐड करेंगे 1.5 लीटर पानी। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इन गेहूं को 15 मिनट के लिए और बॉईल करेंगे। अब हम खिचड़े के लिए दाल भिगो कर रखेंगे, इसलिए हमने ली है 3 टेबलस्पून मसूर दाल और 3 टेबलस्पून तुअर दाल। साथ ही में हमने यहाँ पर ली है 6 टेबलस्पून उड़द दाल, यानी कि मसूर दाल और तुअर दाल की डबल क्वांटिटी में हम उड़द दाल लेंगे। अब इन्हें पानी से अच्छी तरह धोने के बाद 1 घंटे के लिए भिगो देंगे। तो यहाँ पर एक बात का ध्यान रखिएगा कि हमने गेहूं को पूरी रात के लिए भिगोया था और दाल को हम सिर्फ 1 घंटे के लिए भिगोएंगे। तो हमने खिचड़े के गेहूं को भी अच्छे से बॉईल कर लिया है और अब हम इन्हें रूम टेम्परेचर पर अच्छी तरह ठंडा करने के बाद मिक्सी जार में ग्राइंड कर लेंगे। अक्सर जब khichda बनाते हैं तो गेहूं में ही दाल ऐड करके दाल को भी पूरी रात के लिए भिगो देते हैं और उसी के साथ दाल बॉईल करते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे। दाल भी अच्छे से भीग चुकी है तो इसे बॉईल करेंगे। बॉईल करते वक्त हम इसमें ऐड करेंगे 1 ग्लास पानी। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर सिर्फ 2 मिनट के लिए दाल को और बॉईल करेंगे।
अब हम एक बड़े बर्तन में 150 ml तेल ऐड करेंगे। तेल गरम होने के बाद हम इसमें खड़े मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि दो तेज़ पत्ते, दो फूल चक्री, दो दालचीनी के टुकड़े और 20 काली मिर्च। और इन खड़े मसालों को कुछ सेकंड तक तेल में सोटे करेंगे और ऐड करेंगे एक टेबलस्पून जीरा। साथ ही में ऐड कर देंगे आधा किलो प्याज। तो हमने प्याज को इस तरह स्लाइसिस में कट कर लिया है और मीडियम फ्लेम पर हम प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक तेल में अच्छे से फ्राई करेंगे। तो इस तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक हमने प्याज को तेल में अच्छे से फ्राई कर लिया। इस स्टेज पर हम इसमें एक किलो चिकन ऐड करेंगे और साथ ही में हम इसमें डेढ़ टेबलस्पून नमक ऐड करेंगे और चिकन की तेल में अच्छे से भुनाई करेंगे। चिकन और नमक ऐड करने के बाद हमने मीडियम फ्लेम पर इसे तेल में पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लिया और अब हम इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे और इसे कवर करके मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए और भूनेंगे। तो इसे कवर करके हमने कुछ देर तक और भून लिया। आप देख सकते हैं कि चिकन में से तेल रिलीज़ होने लगा है और इसका पानी भी सूखने लगा है। और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून अदरक का पेस्ट, साथ ही में ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट और तीन टेबलस्पून छोटी हरी मिर्च का पेस्ट। और कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि डेढ़ टेबलस्पून धनिया पाउडर, डेढ़ टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून गरम मसाला। सारे मसालों को चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए हम इसे खुले में भूनेंगे ताकि मसालों का कच्चापन दूर हो जाए। मसालों का कच्चापन दूर होने तक दो मिनट के लिए हमने इसे खुले में भून लिया और अब हम इसमें एक कप पानी ऐड कर देंगे और इसे कवर करके लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए और भूनेंगे। बीच बीच में चेक करते रहेंगे। चिकन को हमने मसालों के साथ पकने के लिए रख दिया है और दूसरी तरफ हमने 50 ग्राम लहसुन को तेल में गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लिया है और ये रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडे हो जाए, उसके बाद हम इसे मिक्सी में पीस लेंगे। हमने इसे कवर करके लो फ्लेम पर अच्छे से भून लिया। आप देख सकते हैं कि इसका तेल भी सरफेस पर आने लगा है। एक बार इसे चला लेंगे।
और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे खिचड़े के गेहूँ, जिनको हमने बॉईल करके मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे डेढ़ लीटर पानी। पानी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से भी मेज़र कर सकते हो। अगर आपको थोड़ा लचीला खिचड़ा चाहिए तो पानी की क्वांटिटी बढ़ा दें। साथ ही में हमने जो दाल बॉईल करके रखी है वो इसमें ऐड कर देंगे। और हमने जो लहसुन फ्राई करके उसे मिक्सी जार में पीस लिया है वो भी इसमें ऐड कर देंगे। आपने यहाँ पर एक बात नोटिस की होगी कि हमने खिचड़े के गेहूं को मिक्सी जार में पीस कर ऐड किया है और हमने जो दाल ली है उसे हमने मिक्सी में पीसा नहीं है, बल्कि ऐसे ही ऐड कर दिया। और हमने दाल और खिचड़े को ना ही साथ में भिगोया, ना ही इनको साथ में बॉईल किया। इसकी एक वजह ये है कि दाल जो है वो थोड़ी जल्दी बॉईल हो जाती है और गेहूं को बॉईल होने में थोड़ा वक्त लगता है। अगर हम इनको साथ में बॉईल कर लेंगे तो नीचे दाग भी लग सकता है, तो बेहतर होगा कि आप इन्हें अलग-अलग ही बॉईल करें। और इस स्टेज पर हम इसमें डेढ़ टेबलस्पून जितना नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करते वक्त ध्यान रखेंगे क्योंकि हमने चिकन में भी नमक ऐड किया हुआ है। अब इस खिचड़े को लो फ्लेम पर पकने के लिए रख देंगे और बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। और हमें इसे इस तरह चलाना है कि चम्मच बर्तन के तले तक लगे। यहाँ पर इस खिचड़े को लो फ्लेम पर पकते हुए 20 मिनट हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून फ्राई की हुई प्याज और साथ ही में ऐड करेंगे दो टेबलस्पून पुदीना और दो टेबलस्पून हरा धनिया। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए और पकाएंगे। खिचड़े को हमने लो फ्लेम पर आधे घंटे के लिए पकाया है और बीच-बीच में हमने चम्मच को बर्तन के तले तक लगाते हुए इसे चलाया ताकि ये नीचे ना लगे। आप देख सकते हैं कि हमने इसकी कंसिस्टेंसी को कुछ इस तरह रखा है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे गार्निश करेंगे। गार्निशिंग के लिए हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बारीक कटा हुआ पुदीना। साथ ही में ऐड कर देंगे फ्राई की हुई प्याज। आप हमारी इस रेसिपी को ट्राई कर रहे हैं तो हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।